Welcome back दोस्तों, I hope आप सभी ठीक होंगे। हमने कल अपने फर्स्ट लेक्चर में Modulus के बारे में देख लिया था। फर्स्ट लेक्चर जिसमें हमने Mod का इंट्रोडक्शन देखा था। आप आई टैब पे क्लिक करके वो लेक्चर देख सकते हैं अगर आप लोगों ने नहीं देखा। सो, कल आज हम इसके आगे का फर्दर देखते हैं कि Mod होता क्या है, कैसे वर्क करता है, ये कैसे फंक्शन करता है आगे। सो लेट्स स्टार्ट। अब कल जो हमने देखा वो एक बार फिर से थोड़ा सा देख लेते हैं। हमने देखा था कि इसका इनपुट होता है आर, सॉरी अगर मैं इनको इसको इनपुट की बजाय डोमेन बोलेंगे, और ये हो गया range. Range means output, output output हो गया R plus union zero. R plus का मतलब हो गया ऑल पॉजिटिव रियल नंबर्स और इंक्लूडिंग जीरो। तो ये था हमारा Mod का जो हमने कल देखा। उसके अलावा y is equals to mod x होता है। अब ये ऑपरेट कैसे होता है? अब मैं कहूँ कि मुझे Mod को हटाना है किसी फंक्शन में, जैसे कोई क्वेश्चन आ गया जहां मुझे जैसे सोल्व करना है किसी equation को, for example two x plus three plus three x plus five is equals to zero. किसी ने मुझे ये क्वेश्चन, मुझे ये एक्सप्रेशन दिया और कहा कि इसमें फाइंड एक्स, अब इसमें एक्स को फाइंड करो। तो अब मुझे तो पता ही नहीं कि इस Mod को कैसे ऑपरेट करना है, लेकिन इस Mod को ऑपरेट करना है तो ऑपरेट करने का मतलब क्या हुआ कि हम इसे हटाएं कैसे, इसे सोल्व कैसे करें, इसे इस equation के साथ कैसे देखें। क्या हम इसे डायरेक्टली लिख सकते हैं कि आ, जैसे हम जनरल अगर ये Mod नहीं होता तो क्या हम इसे लिख देते five x plus eight is equals to zero? क्या हम इसे डायरेक्टली लिख सकते हैं? क्या लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते। क्यों नहीं लिख सकते वो अभी हम देखने वाले हैं कि ऑपरेट कैसे होगा। तो जैसा कल मैं कल मैंने बताया था कि इसमें जो टू एक्स प्लस थ्री है, ये जो टू एक्स प्लस थ्री है ये क्या है, Mod का इनपुट है। अब ये जो इनपुट है ये कैसे बिहेव करेगा, ये पॉजिटिव होगा, ये नेगेटिव होगा या ये जीरो होगा। ये जो बात है, ये जो मैं बार बार बोल रहा हूँ, ये इसके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमें x को नहीं, इसके इनपुट को देखना है। ये अभी equation इजी है, लेकिन जब आगे आगे हम जैसे जैसे देखेंगे तो वहां ये थोड़ा टफर लगता, मतलब अजीब लगता है कि ये x क्यों नहीं देखा, ये क्यों देखा। ये जो कंफ्यूजन है ये क्रिएट ना हो, इसलिए मैं ये स्टेटमेंट बार बार बोल रहा हूँ कि ये पॉजिटिव नेगेटिव है या जीरो है। तो हमें देखना है टू एक्स प्लस थ्री कैसा है, लेकिन हमें तो पता ही नहीं, क्योंकि जैसे अगर टू एक्स प्लस थ्री की मैं बात करूँ तो वो x is equals to zero पे तो पॉजिटिव है, x is equals to minus three by two पे वो जीरो है, x is equals to minus two पे वो नेगेटिव है। तो ये तो x की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज के लिए अपना डिफरेंट डिफरेंट बिहेवियर शो कर रहा है। कौन? टू एक्स प्लस थ्री। तो मैं इस Mod को कैसे हटाऊंगा?
कैसे हटा पाऊँगा मैं इस मोड को? तो ये सब अब आज देखने वाले हैं कि इस मोड को हम कैसे रिमूव कर सकते हैं और इन इक्वेशंस को सोल्व कर सकते हैं। सो, आज हम देखेंगे कि Modulus कैसे ऑपरेट होता है किसी भी equation में, किसी भी फंक्शन में या किसी भी एक्सप्रेशन जो हमें गिवन हो उससे हम कैसे उसे रिमूव कर सकते हैं। सो ये आज हम देखने वाले हैं। अभी अगर मैं एक एग्जांपल दूं, जैसे कोई एक एग्जांपल है, सिंपली अगर मैं बोलूं कि y की वैल्यू जो है वो है मोड फोर, तो इसका क्या मतलब हुआ? Y is equals to mod four. तो यहाँ तो हम सिंपली बोल सकते हैं कि y की वैल्यू फोर होगी क्योंकि फोर तो ऑलरेडी पॉजिटिव है, तो यहाँ तो y की वैल्यू होगी। लेकिन अगर मैं इसी का वाइस वर्सा कर दूं, अगर ये मोड फोर की बजाय y पे लगा दूं, तो क्या अब हम डायरेक्टली बोल सकते हैं कि y की वैल्यू फोर होगी? नहीं बोल सकते। हाँ, ये एक सिचुएशन है कि जब जब y की वैल्यू फोर होगी तो ये जो स्टेटमेंट है, ये जो स्टेटमेंट है ऊपर वाली, ये ट्रू हो जाएगी। लेकिन अगर मैं कहूं कि क्या सिर्फ y is equals to four के लिए ये वैलिड है, तो ये गलत है कि सिर्फ y is equals to four के लिए नहीं। अब अगर आप देखना चाहें कि अगर y की वैल्यू माइनस फोर हुई तो भी तो ये करेक्ट हो गया, तो भी ये स्टेटमेंट करेक्ट होगी। यानी कि सिर्फ y is equals to four के लिए ये जो स्टेटमेंट है ये करेक्ट नहीं है, और ना सिर्फ y is equals to minus four के लिए, या तो ये हो जाए या ये हो जाए, यानी इन दोनों के बीच में और है कि या तो ये सिचुएशन करेक्ट हो या ये हो, इन दोनों में से कोई भी अगर एक स्टेटमेंट सही हो गया तो ये जो ऊपर एक्सप्रेशन गिवन है ये हमारा ट्रू हो जाएगा। तो यहाँ हमें बोल दिया, जैसे अगर ये y is equals to four का था, सिमिलरली मैं अगर बोल दूं mod y is equals to three है, देन फाइंड y, तो फाइंड y, y की वैल्यू बताओ। तो ना ये बोलना सफिशिएंट है कि y is equals to three होगा, ना ये बोलना सफिशिएंट है y is equals to minus three होगा। तो जो एग्जैक्ट आंसर है वो क्या होगा, वो ये होगा कि या तो y is equals to three हो जाए या y is equals to minus three हो जाए, कोई भी एक सिचुएशन हो तो ये स्टेटमेंट ट्रू होगी। अब हमने ये ऑपरेट, ये तो जनरल था कि हमने mod y is equals to three ले लिया और हमें पता था कि मोड न्यूमेरिक वैल्यू को चेंज नहीं कर सकता तो थ्री ही रहेगा, बाकी साइन दो ही होंगे, या तो प्लस का होगा या माइनस का होगा, तो ये हमने इसे ऑपरेट कर दिया। लेकिन अगर मैं किसी एक्सप्रेशन की बात करूं जैसे two x plus three is equals to five, अब ये जो एक्सप्रेशन है y is equals to mod two x plus three is equals to five, अब इस एक्सप्रेशन में मैंने कहा कि फाइंड x, x की वैल्यू फाइंड करो, तो यहाँ भी मैं बोल सकता हूं कि टू एक्स प्लस थ्री जो है वो तीन बिहेवियर शो कर सकता है, पॉजिटिव, नेगेटिव या जीरो। अब अगर ये जीरो हुआ टू एक्स प्लस थ्री तो ये इसके इक्वल हो नहीं सकता, तो या तो ये अंदर वाला पॉजिटिव हो या ये नेगेटिव हो, और उसकी न्यूमेरिक वैल्यू किसके इक्वल हो, फाइव के। तो यहाँ भी हम इसे अपना जो Modulus का जो ऊपर हमने फंक्शन देखा था, जो फंक्शन हमने देखा कि ये काम क्या करता है, एक्चुअल में क्या काम करता है, अगर उस काम को ही देखें तो ये क्या करता है कि ये न्यूमेरिक वैल्यू को तो चेंज नहीं करता। साइन चेंज कर देता है तो या तो ये, अगर ये फाइव के इक्वल होना है तो इसकी न्यूमेरिक वैल्यू तो फाइव ही रहेगी। तो या तो ये प्लस फाइव के इक्वल हो जाए, या फिर टू एक्स प्लस थ्री की वैल्यू जो है वो माइनस फाइव हो जाए। क्योंकि जब हम टू एक्स प्लस थ्री अगर माइनस फाइव के इक्वल है तो हम इस पे मोड लगाएँगे तो जैसे ही मोड लगाएँगे ये माइनस फाइव को फाइव कर देगा। न्यूमेरिक वैल्यू में तो कोई चेंज आएगा नहीं तो वो तो फाइव रहेगा। बस दो साइन के साथ इसे ऑपरेट करना है। और अब हम इसको जैसे सिंपल equation सोल्व करते हैं, वैसे सोल्व कर सकते हैं। यानी x की वैल्यू या तो वन हो जाए, या फिर x की वैल्यू माइनस फोर हो जाए। तो ये इन दो x की वैल्यूज़ के लिए ये जो स्टेटमेंट है, ये ट्रू हो जाएगी। ये ट्रू हो जाएगी। तो ये भी हमने ऑपरेट कर लिया। ये हमने बिना किसी प्रॉपर्टी के, बिना कुछ सोचे समझे जो हमने सीखा था, सिर्फ़ जो हमने जो इसका फ़ंक्शन देखा था, सिर्फ़ उस फ़ंक्शन को देखते हुए हमने इसे ऑपरेट कर दिया। जैसे टू एक्स प्लस थ्री को प्लस फाइव बना दिया और टू एक्स प्लस थ्री को माइनस फाइव बना दिया, क्योंकि न्यूमेरिक वैल्यू चेंज होगी नहीं, सिर्फ़ अल्जेब्रिक जो साइन है वो चेंज होगा, जो हमने चेंज करके अलग अलग केसेस बना के सोल्व कर लिया। लेकिन ये था सिंपल, जैसे अगर मैं इसमें एक एग्जांपल और लूँ, जैसे ब्लैक से ले लेता हूँ, एक एग्जांपल और ले लूँ, जैसे mod of x square plus x plus one is equals to two. तो हमें मतलब नहीं है कि मोड के अंदर क्या है, वो एक इनपुट है हमारे लिए, सिर्फ़ वो एक डब्बा है। ये जो डब्बा है ये पॉजिटिव, नेगेटिव या ज़ीरो हो सकता है, तो ज़ीरो का कोई सेंस नहीं क्योंकि वो न्यूमेरिक वैल्यू चेंज हो जाएगी उसकी, हमें टू चाहिए इसकी न्यूमेरिक वैल्यू। तो ये मोड सिंपली दो तरह के तरह से बिहेव कर सकता है, या तो x square plus x plus one की वैल्यू टू हो जाए, या फिर x square plus x plus one की वैल्यू माइनस टू हो जाए। इसका मतलब क्या है, या तो ये डब्बा दो के बराबर हो, क्योंकि इस डब्बे की न्यूमेरिक वैल्यू दो ही है, तो ये जो दो है ये कभी नहीं बदलने वाला, या इस डब्बे की वैल्यू माइनस दो हो जाए ताकि इसका साइन चेंज होके ये फिर से दो हो जाएगा, क्योंकि बाहर मोड लगा हुआ है और मोड का काम यही होता है कि वो साइन चेंज सॉरी पॉजिटिव बना देगा इस नेगेटिव नंबर को। तो हमने जो पढ़ा उसके बेसिस पे इसे बोल दिया कि या तो इस डब्बे यानी इस x square plus x plus one की वैल्यू टू हो, या x square plus x plus one की वैल्यू माइनस टू हो, तो ये तो इस इसकी Modulus की वैल्यू जो है वो टू के इक्वल आ जाएगी। तो अब हम इन दो क्वाड्रेटिक इक्वेशंस को सोल्व कर लेंगे जो बहुत ही सिंपल है। यहाँ से आ जाएगा x is equals to minus one, यहाँ हम क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगा लेंगे तो ये हो जाएगा one plus four divided by two. X की दो वैल्यूज तो ये हो गई जिनके लिए ये स्टेटमेंट ट्रू हो जाएगा, और बाकी वैल्यूज यहाँ से आ जाएँगी x square plus x plus three is equals to zero. यहाँ से जब हम देखेंगे तो ये डी नेगेटिव आ जाएगा। ये हम फर्दर जब क्वाड्रेटिक equation देखेंगे, या आपने पहले पढ़ा होगा कि डी नेगेटिव और डी नेगेटिव है तो ये क्या हो जाएगा, इसके कोई रियल रूट्स नहीं आएँगे। तो no real roots, no real roots, तो यहाँ कोई रूट एग्जिस्ट करेंगे नहीं। और यहाँ इन दो वैल्यूज के लिए ये जो स्टेटमेंट है ये ट्रू हो जाएगा, यानी x की इन दो वैल्यूज के लिए हमारे पास इस एक्सप्रेशन की वैल्यू, इस Modulus की वैल्यू टू के इक्वल आएगी। सो ये हो गया बेसिक ऑपरेशन इसका, जो हम अपने जो प्रॉपर्टी है, जो Modulus का काम है, उसके बेसिस पे बोल सकते हैं। लेकिन जो अभी मैंने एक्सप्रेशन कहा, जो ऊपर एक एग्जाम्पल दिया मैंने, एग्जाम्पल दिया था मैंने mod two x plus three plus three x plus जो भी था, three x plus three x plus five, three x plus five is equals to zero. यहाँ भी मैं बोल सकता हूँ कि टू एक्स प्लस थ्री या तो पॉजिटिव होगा, लेकिन मुझे यहाँ इसकी कोई स्पेसिफिक वैल्यू नहीं पता। क्योंकि मुझे यहाँ इसकी कोई स्पेसिफिक वैल्यू नहीं पता, जैसे ऊपर ऊपर के एग्जाम्पल्स की अगर मैं बात करूँ, अगर मैं ऊपर के एग्जाम्पल्स की अगर बात करता हूँ, जैसे यहाँ मुझे पता था कि इस Modulus की न्यूमेरिक वैल्यू टू रहेगी, फिक्स है, वो हमेशा टू ही रहेगी, उसको हम चेंज नहीं कर सकते। तो हमें पता था, हमने डायरेक्ट उसे ऑपरेट कर दिया उसकी न्यूमेरिक वैल्यू को बिना चेंज किए हुए साइंस के साथ। सिमिलरली हमने ऊपर के सभी एग्जाम्पल्स में हमें क्योंकि न्यूमेरिक वैल्यू पता थी, हमने उसे डायरेक्ट ऑपरेट कर दिया साइंस को चेंज करते हुए। लेकिन अगर मैं यहाँ इस एक्सप्रेशन को उधर भी ले जाऊँ, जैसे अगर मैं इसे जो ऊपर वाला फॉर्मेट है उस फॉर्मेट में लिखने की भी कोशिश करूँ, जैसे mod of two x plus three is equals to minus three x minus five भी लिख दूँ, तो क्या हमें इसकी न्यूमेरिक वैल्यू पता है? क्या वो फिक्स है? नहीं, नो, इट्स नॉट फिक्स्ड। तो ये फिक्स नहीं है, तो हम इसे ये नहीं कह सकते कि इसकी न्यूमेरिक वैल्यू तो हमेशा यही रहेगी और इसका साइन चेंज हो जाएगा, ये भी नहीं कह सकते हम। तो अब क्या करें, अब हम क्या कर सकते हैं इसमें कि ताकि हम इस Modulus को हटा सके और इस equation को सॉल्व कर सकें। तो ना तो ये फिक्स है, ना हम इसको ऐसे सीधा ऑपरेट कर सकते हैं। क्या पता ये नेगेटिव हो तो ये कभी इसके इक्वल ही नहीं हो सकता, क्या पता ये भी जीरो हो जाए, ये भी जीरो हो जाए, क्या पता किसी एक्स के लिए ये पॉजिटिव होता हो ये नेगेटिव रह जाए, क्या पता किसी एक्स के लिए ये नेगेटिव हो जाए और उसी एक्स के लिए ये पॉजिटिव हो या इसकी न्यूमेरिक वैल्यू अलग आ जाए। तो ये दोनों इक्वल होने की एक सबसे पहली कंडीशन, इनकी न्यूमेरिक वैल्यू सेम होनी जरूरी है। यानी एक किसी एक्स के लिए इन दोनों की न्यूमेरिक वैल्यू इक्वल होनी जरूरी है, तभी ये इक्वल हो सकते हैं। तो ये इसे ऑपरेट करना, इसे उसी ऑपरेशन के बेसिस पे अगर हम ब्रेक डाउन करेंगे तो वो इजी नहीं होगा। तो हम क्या करें, अब क्या करें, हमें पता है हमें हटाना है इस Mod को जो हमारी प्रॉब्लम है, जो हमें प्रॉब्लम दे रहा है इस क्वेश्चन में।
तो हमें क्या है, इसके इनपुट पे ध्यान देना है, क्योंकि मोड उसके इनपुट के अकॉर्डिंग ही ऑपरेट होता है। इनपुट के अकॉर्डिंग कैसे, फिर से मैं वही बात बोलूँगा, इसका इनपुट पॉजिटिव है, नेगेटिव है या ज़ीरो है, इसका इनपुट कैसा है उसके बेसिस पे ये ऑपरेट होगा। तो अगर ये पॉजिटिव है तो ये मोड बिना कुछ छेड़छाड़ किए यहाँ से हट जाएगा। अगर ये नेगेटिव है तो ये कहेगा नहीं नहीं नहीं, मैं इसके आगे एक माइनस लगा के जाऊँगा क्योंकि ये नेगेटिव है, मुझे इसको पॉजिटिव बनाना मेरा काम ही है, तो वो इसे पॉजिटिव बना के चला जाएगा। और ज़ीरो है तो वो कहेगा भाई सामने वाले को भी ज़ीरो करो, मैं ज़ीरो हूँ तो सामने वाला भी ज़ीरो होगा ही होगा। तो ये हो गया Modulus का काम। तो अब हमें देखना है कि टू एक्स प्लस थ्री जो है वो कैसा है, कैसा है तो वो देखने के लिए मान लो हम बोल दें कि हम खुद से बोल दें कि हमें पता है कि two x plus three positive है, यानी two x plus three positive है। हमें नहीं पता कि x कैसा है, लेकिन हम ये तो जान सकते हैं ना कि किन किन x के लिए वो पॉजिटिव होगा, या किन किन x के लिए वो नेगेटिव होगा, या किन किन x के लिए वो ज़ीरो के इक्वल हो जाएगा। ये तीन चीजें तो हम निकाल सकते हैं इनइक्वलिटीज का यूज करके कि ये जो एक्सप्रेशन है, ये जो इनपुट है, ये जो इसका डब्बा है मोड का, ये पॉजिटिव कब होगा, नेगेटिव कब होगा और ज़ीरो कब होगा। क्योंकि हम खुद से कभी डिफाइन नहीं कर सकते, क्योंकि x बदल रहा है, हर वक्त बदल रहा है। तो वो जो बदल रहा है उसे हम किसी x के लिए तो फिक्स कर सकते हैं कि जैसे अगर मैं बात करूँ कि कोई एक स्पेसिफिक x, जैसे x is equals to zero के लिए ये पॉजिटिव है, वन के लिए पॉजिटिव है, टू के लिए पॉजिटिव है, ऐसे ही कुन किन किन x के लिए ये पॉजिटिव है, किन किन x के लिए ये नेगेटिव है और किन किन x के लिए ये ज़ीरो है। ये जो इनपुट है ये, ना कि x। तो हम वो सारे x निकाल लेंगे और फिर हम उसे आसानी से रिमूव कर पाएँगे, क्योंकि कैसे रिमूव कर पाएँगे वो भी दिखाता हूँ। जैसे ये जो केस है two x plus three positive है, तो इसमें हमें पता है कि जो मोड का जो डब्बा है, जो इनपुट है, जो इनपुट है वो पॉजिटिव है कुछ x के लिए। हाँ, वो x हमें रेस्ट्रिक्ट करने पड़ेंगे। हमें पता है कि ये जो x है, ये रेस्ट्रिक्टेड x के लिए ये जो डब्बा है ये नेगेटिव है। हमें पता है कि ये जो इसका जो इनपुट है, ये जो डब्बा है, ये किन्हीं रेस्ट्रिक्टेड x के लिए ज़ीरो है। तो हम उन x के लिए तो इस मोड को रिमूव कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसे सोल्व करने के लिए वो सारे x निकालेंगे। यहाँ से हम बेसिक इनइक्वलिटीज का यूज करते हुए हमें पता चल जाएगा कि x greater than minus three by two, यानी माइनस थ्री बाई टू से बड़े हर x के लिए ये जो डब्बा है ये कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। Similarly x less than minus three by two के लिए ये जो डब्बा है ये कैसा होगा, नेगेटिव होगा। यहाँ से x is equals to minus three by two के लिए ये जो डब्बा है ये कैसा होगा, ज़ीरो होगा, sorry x is equals to minus three by two के लिए। तो हम इन x के लिए, इन x की प्रेजेंस में, मैं फिर से बोल रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ इन x की प्रेजेंस में मैं इस मोड को पॉजिटिवली ऑपरेट कर सकता हूं, यानी ये बिना कोई चेंज किए यहां से हट जाएगा। Only for only for every x belonging to minus three by two to infinite. Similarly only for every x belonging to minus infinite to minus three by two, only for x is equals to minus three by two. सिर्फ इनके लिए, सिर्फ इनके लिए मैं इनको चेंज कर सकता हूं। तो यहां से इस मोड को चेंज करते हैं। तो इस मोड को चेंज करने के लिए मैं क्या करूंगा, अब इस केस में क्या है, इसका डब्बा पॉजिटिव है तो मोड कहेगा भाई मेरा कोई काम ही नहीं है, क्यों बुलाया मुझे, मैं तो जा रहा हूं। वो टाटा बाय कर जाएगा और ये two x plus three is equals to minus three x minus five के इक्वल हो जाएगा। सिमिलरली इस केस में, इस वाले केस में वो बोलेगा भाई अब तो मेरा काम है, अंदर वाला नेगेटिव है तो मैं तो उसके आगे एक माइनस लगा दूं, क्योंकि नेगेटिव को अगर एक और माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दे तो वो पॉजिटिव बन जाएगा। तो जो अंदर वाला जो नेगेटिव है वो बोलेगा मैं तो माइनस लगा जाऊंगा, मेरा काम हो जाएगा, ये पॉजिटिव बन जाएगा, तो वो एक माइनस लगा के टाटा बाय बोल गया। ये हो गया minus three x minus five, और यहाँ तो क्या ही कहना, एक्स की वैल्यू सीधी माइनस थ्री बाई टू है, तो एक्स की value minus three by two हम डायरेक्ट पुट कर देंगे क्योंकि ए की वैल्यू है। जब minus three by two put करेंगे तो ये तो जीरो हो जाएगा और ये कुछ नॉन जीरो नंबर हो जाएगा, तो ये कभी इक्वल नहीं हो सकते, यानी हम कह सकते हैं कि x की value minus three by two नहीं होगी। अब हमारे पास केस बचे दो। अब ये सिंपल इक्वेशंस जो हम सोल्व करते हैं वो उस टाइप की इक्वेशन होगी। ये हो जाएगा five x is equals to minus eight, x की वैल्यू आ गई माइनस एट बाई फाइव, और यहां से हुआ minus two x minus three is equals to minus three x minus five, यहां से हुआ x is equals to minus two. हमारे पास ये वैल्यूज आई तो ये हमारे आंसर हो गए, यानी इन दो वैल्यूज के लिए हमारी ये जो एक्सप्रेशन है ये ट्रू हो गई। ना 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 बाबा ना, ऐसे कैसे बोल दिया भाई? हम ये जो x ढूंढ रहे हैं, ये जो x ढूंढ रहे हैं, यहाँ जो x हम निकाल रहे हैं उसे देखो तो सही, बीच में सीधा ऊपर कूद गए, बीच में एक सीढ़ी जो आप लगा के आए हो उसे तो देखो। ये जो x है ये बोल रहा है माइनस थ्री बाई टू से बड़ा होगा तो ही मैं इसे, इस स्टेटमेंट को ट्रू होने दूंगा। अगर ये इसे ही तभी ट्रू होने देगा तो ये भी तभी ट्रू होगी, तो फिर तो ये वैल्यू भी तभी आएगी जब ये ट्रू होगी, ये तभी होगा जब ये होगा, और ये तभी होगा जब ये होगा। तो यानी कि ये भाई साहब इन पे पूरी तरीके से डिपेंडेंट हो गए। डिपेंडेंट हो गए तो अगर मैं बोलूं तो ये हुआ x is equals to minus one point six और ये हुआ माइनस वन पॉइंट फाइव, यानी माइनस वन पॉइंट फाइव से बड़ा चाहिए, लेकिन ये बोल रहे हैं मैं तो माइनस वन पॉइंट सिक्स लूंगा, तो ये तो गलत हो गया, यानी ये वैल्यूज इन भाई साहब को फॉलो नहीं करना चाहती, और अगर नहीं फॉलो करना चाहती तो ये बोलेंगे जाओ I don't need you out. तो ये इसे हटा देंगे, यानी ये वैल्यू पॉसिबल नहीं है। तो ना ये वैल्यू पॉसिबल रही, ना ये वैल्यू पॉसिबल रही। अब बच्चे ये एक, ये भाई साहब बोल रहे हैं कि x की वैल्यू माइनस दो होनी चाहिए, और ये भाई साहब सिमिलरली ये ट्रू तब होगा जब ये होगा, ये तब होगा, ये जब ये होगा, और ये तो तभी होगा जब ये होगा। ये बोल रहा है कि माइनस वन पॉइंट फाइव से छोटी होनी चाहिए, यानी माइनस टू इसके इन भाई साहब को पूरी तरीके से फॉलो कर रहा है, इनसे एकदम सेटिस्फाइड है। तो ये हमारा आंसर हो गया। तो अगर मैं यहाँ आंसर लिखूं, आंसर हमारा हो गया x is equals to minus two, ये हो गया x is equals to minus two, यानी सिर्फ और सिर्फ x is equals to minus two के लिए हमारी जो ये गिवन एक्सप्रेशन है ये ट्रू होगी, यानी आप सिर्फ और सिर्फ इस एक x की वैल्यू के लिए ये एक्सप्रेशन जो है जीरो के इक्वल हो जाएगा। तो ये था गाइस Mod, Mod को कैसे ऑपरेट कर सकते हैं, ये था एक बेसिक एग्जांपल। कुछ एग्जांपल्स हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे और आपके लिए जो आज पढ़ाया उसके बेसिस पे कुछ वो होंगे क्वेश्चंस जो आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएंगे, आप प्रैक्टिस कीजिए। कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में बताएं। Thank you guys and keep watching.